हेलो दोस्तों, Federal Bank के बारे में बात करेंगे, क्वार्टर वन के रिजल्ट की एनालिसिस करेंगे, फाइनल डिविडेंड के बारे में बात करेंगे और कुछ जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं बिजनेस से जुड़ी हुई उसके बारे में वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले फाइनल डिविडेंड के बारे में बात करते हैं। यहां पर वन रुपीज ट्वेंटी पैसे का फाइनल डिविडेंड आ रहा है Federal Bank के केस में और अगस्त 23 एक्स डिविडेंड डेट है। जहां तक पेमेंट की बात है, एनुअल जनरल मीटिंग अगस्त 31 को होगा और एलिजिबल इन्वेस्टर्स को पेमेंट उसके बाद में होगा। अभी जब ये मैं वीडियो बना रहा हूं तो 200 के आसपास में जो शेयर प्राइस है वो हमको जो Federal Bank है उसका देखने को मिल रहा है दोस्तों। जो डिविडेंड यील्ड है 0.6% की हमको देखने को मिलेगी। अब आते हैं रिजल्ट्स के ऊपर, नंबर्स के ऊपर। देखिए बैंक है तो डिपॉजिट्स देखना बहुत जरूरी है। तो डिपॉजिट्स में ईयर ऑन ईयर, मतलब लास्ट ईयर का जो जून क्वार्टर और इस बार का जो जून क्वार्टर है, 20% का ग्रोथ देखने को मिला है और क्वार्टर फोर से अभी मतलब जो तीन महीने हैं यहां पर 5% का ग्रोथ देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट है डिपॉजिट के बाद लोन्स या जो एडवांसेस है, सेम टू सेम 20% का ग्रोथ वहां पर भी और 5% का जो लोन्स का जो ग्रोथ है क्वार्टर टू क्वार्टर देखने को मिल रहा है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग नंबर हमको देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट कासा रेशियो। अब कासा रेशियो अगर आप बैंक का देखेंगे तो लगभग 30% के आसपास है, जो कि पिछली बार 36% के आसपास था, जो कि अभी हम देख रहे हैं इंडस्ट्री ट्रेंड ही चल रहा है कि जो कासा रेशियो है वो थोड़ा कम हो रहा है, लेकिन ये 35 के ऊपर हो तो अच्छा माना जाएगा, 30 से नीचे है तो ये थोड़ा न्यूट्रल जैसा हो जा रहा है। लेकिन अगर आप ग्रोथ देखेंगे ओवरऑल, जो करंट अकाउंट है 16% का ग्रोथ है और जो सेविंग अकाउंट है 8% का ग्रोथ हमको ओवरऑल देखने को मिल रहा है। कासा रेशियो और अच्छा हो तो और अच्छा आप मान सकते हैं। नेक्स्ट है लोन्स के बारे में। तो देखिए दो टाइप की बुक, रिटेल बुक। रिटेल में जैसे आप हम आ गए, जैसे हम आप क्या लोन लेते हैं, जैसे पर्सनल लोन या car loan, vehicle loan, gold loan या होम लोन, ये सब रिटेल बुक में आ गया। होलसेल बुक, यहां पर जो बड़े कॉर्पोरेट्स हैं वो क्या लोन लेते हैं, तो वो 44% का टोटल है और रिटेल 56% है। तो एक बैलेंस्ड बुक हमको देखने को मिल रही है। रिटेल अगर आप देखेंगे तो 29% है और रिटेल और गोल्ड को अगर आप मिक्स कर देंगे तो 41% का यहां पर लोन बुक है। ओवरऑल अगर आप ग्रोथ देखेंगे, रिटेल ग्रोथ 25% है और होलसेल में भी एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है, 15% का ये ग्रोथ देखने को मिल रहा है लास्ट ईयर और इस साल के कंपैरिजन में, तो ग्रोथ देखने को मिल रहा है दोस्तों। नेक्स्ट है किस तरीके का एसेट क्वालिटी है। आपने लोन तो प्रोवाइड कर दिया लेकिन लोन वापस भी तो आना चाहिए। एनपीए जितना कम हो उतना अच्छा। तो ग्रॉस एनपीए अभी 2.11% है, लास्ट ईयर 2.38% था, मतलब कम हुआ है, मतलब अच्छा है। नेट एनपीए भी कम हो रहा है 0.69% से 0.6%, तो ये नंबर्स स्ट्रांग हो रहे हैं। प्रोविजन कवरेज रेशियो 70% के आसपास है, जो कि डिसेंट नंबर आपको देखने को मिलेंगे, एक स्टेबल नंबर आपको देखने को मिलेगा। जहां तक बैंकिंग आउटलेट्स की बात है, 1518 बैंक आउटलेट्स हैं और एटीएम 2041 के आसपास में हमको देखने को मिल रहे हैं। जहां तक कस्टमर्स की बात है, 1.89 करोड़ कस्टमर्स हमको Federal Bank के केस में देखने को मिल रहे हैं। लास्ट ईयर 1.67 करोड़ कस्टमर्स से, तो कस्टमर्स भी यहाँ इंक्रीज हुए हैं। अब जब बैंक को एनालिसिस करते हैं, किसी भी बैंक को आप एनालिसिस करें, कॉस्ट टू इनकम देखिए। अब कॉस्ट क्या होता है बैंक के लिए, क्या-क्या खर्चे, जैसे सैलरीज हुआ, रेंट का खर्चा या एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चा, तो वो सब कॉस्ट में आ जाता है। फिर इनकम बैंक ने कितना कमाया, तो ये जितना कम रहे उतना अच्छा। सोच लीजिए आप जो बैंक है फॉर एग्जांपल हंड्रेड रुपीज की इनकम कर रही है तो कॉस्ट आ रहा है फिफ्टी थ्री रुपीज का। अभी क्वार्टर फोर में कितना था, सिक्सटी टू का था, तो ये कम हुआ है तो अच्छी बात है, बट लास्ट ईयर आप देखेंगे फिफ्टी पॉइंट एट सेवन था। तो ये एक आप रेंज मान सकते हैं फोर्टी से fifty five percent cost to income ratio किसी भी बैंक का रहे तो उतना अच्छा। रिटर्न ऑन एसेट वन परसेंट से ऊपर हो तो अच्छा, वन पॉइंट टू सेवन परसेंट है, डिसेंट माना जाएगा। रिटर्न ऑन इक्विटी टेन से ऊपर हो तो अच्छा। रिटर्न ऑन इक्विटी क्या होता है कि बैंक में जो पैसा लगाया है जो इक्विटी इन्वेस्टर्स ने, उस पर बैंक कितना कमा के दे रही है, तो रिटर्न ऑन इक्विटी टेन से ऊपर हो तो अच्छा। यस, आजकल बहुत सारी बैंक्स का फिफ्टीन या उससे भी ऊपर आ जा रहा है, थर्टीन पॉइंट सिक्स फोर डिसेंट कहा जाएगा, डिसेंट अच्छा आप मान सकते हैं दोस्तों। अगर ये कम हो या कम होता रहे तब ये चिंता की बात हो। अब ये एक चीज है, लास्ट ईयर फिफ्टीन पॉइंट सेवन थ्री था, इस बार थोड़ा सा कम देखने को मिला है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर हमको इंक्रीज भी होता हुआ नजर में आ रहा है। मतलब वो नीचे हुआ लेकिन फिर से ऊपर होना भी शुरू हुआ, जो कि एक पॉजिटिव आप बात मान सकते हैं। नेक्स्ट है net interest income highest ever हुई है टू थाउजेंड टू नाइंटी टू करोड़ का। प्रॉफिट हाईएस्ट एवर प्रॉफिट हुए हैं वन थाउजेंड टेन करोड़ का। किसी भी क्वार्टर में पहली बार जो प्रॉफिट हुआ है एक हज़ार दस करोड़ का हुआ है, सबसे ज्यादा प्रॉफिट यहां पर हमको देखने को मिल रहा है, जो कि कुछ पॉजिटिव नंबर हमको जो बिजनेस फ्रंट है वहां देखने को मिल रहा है। Net interest margin three point one six percent decent number हमको देखने को मिल रहा है। हमको रेंज जो है थ्री पॉइंट फाइव से थ्री पॉइंट टू टू परसेंट के बीच में देखने को मिल रही है। अब एनालिसिस पर आते हैं तो देखिए Federal Bank के केस में जो एनआरई जो डिपॉजिट है वो इंक्रीज हुए हैं। करंट अकाउंट में हमको ज्यादा ग्रोथ देखने को मिला है और जो Federal Bank का जो टारगेट है क्रेडिट ग्रोथ या जो लोन ग्रोथ है वो अच्छा हुआ है लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास, वैसा ही टारगेट उन्होंने इस फाइनेंशियल ईयर के भी रखा है। नेक्स्ट, जो कुछ को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड है उस पर कुछ रेस्ट्रिक्शंस आरबीआई ने लगाए हैं। क्वार्टर टू क्वार्टर थ्री में ये एक की इवेंट रहेगी जहां पर कुछ आरबीआई की तरफ से कुछ नया जो है सर्कुलर आई या इंफॉर्मेशन आई, बैंक उनके साथ इंगेज कर रही है। अब आरबीआई क्या कहता है हमको आने वाले कुछ महीनों में पता चलेगा। रिस्क क्या हो सकता है अगर एनपीए इंक्रीज होते हैं तो, वो एक की रिस्क है, वो अभी तो नहीं हो रहे हैं लेकिन अगर ऐसा होता है तो एक की रिस्क हो सकता है। लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, स्टेबल नेट इंटरेस्ट मार्जिन है और स्टीडी ग्रोथ देखने को मिल रहा है डिपॉजिट और एडवांसेस में। और जो सबसे बड़ा जो ट्रिगर होने वाला है वो है ये, और वो की ट्रिगर क्या है, मिस्टर केवीएस मनियान, वो न्यू एमडी बनकर आ रहे हैं Federal Bank में। इससे पहले उन्होंने सालों साल बहुत समय तक वो कोटक महिंद्रा बैंक में वो बड़े पोजीशन में थे। इनफैक्ट अभी कोटक महिंद्रा बैंक में नए एमडी आए हैं, लेकिन मिस्टर मनियान एक की फेवरेट भी थे कि वो एमडी बने, लेकिन आरबीआई ने फिर बाहर से जो एमडी है उनका चुनाव जो है आरबीआई ने किया और आरबीआई ने उनको सिलेक्ट किया। तो मिस्टर मनियान कोटक महिंद्रा बैंक का एक बड़ा एक्सपीरियंस लेकर आ रहे हैं। तो ये बड़ा जो एक्सपीरियंस है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है। और जब भी हम मैक्सिमम प्राइवेट बैंक्स के केस में देखें तो एमडी एक की फिगर होता है, क्योंकि वो नया स्ट्रेटजी लेकर आते हैं, नई फिलोसॉफी लेकर आते हैं। तो ये जो ट्रांजिशन पीरियड होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। वो ज्वाइन करेंगे सितंबर 23 को। अब ये एक की वॉचिंग जैसी इवेंट यहां पर हो जाएगी। इस इवेंट के बाद हमको बहुत पॉजिटिव भी देखने को मिल सकता है, या फिर वैसा का वैसा ही देखने को मिल सकता है, या फिर कुछ अलग चेंजेस भी देखने को मिल सकते हैं। हाँ, ऐसा नहीं है कि सितंबर 23 हो रहा है तो अचानक से ही आपको कुछ देखने को मिलेंगे जो रिजल्ट्स हैं। ये लगभग छः महीना, एक साल, डेढ़ साल के बाद ज़्यादा जो नए एमडी आए हैं उनकी जो स्ट्रेटेजी है वो हमको देखने को मिलेगी। बट इंटरेस्टिंग पीरियड ये होने वाला है जब हम Federal Bank की बात कर रहे हैं, क्योंकि बहुत बड़ा एक्सपीरियंस लेके आ रहे हैं मिस्टर मन्यान। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो से वैल्यू मिली होगी। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।